11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट से प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बीएड को बाहर कर देने के बाद सभी बीएड की, डीएलएड की, यहाँ तक कि सभी राज्यों के शिक्षा विभाग की जो निगाहें थीं वो NCTE के नए आदेश पर टिकी थी। तो अब जाकर ये इंतज़ार खत्म हुआ है और आधिकारिक तौर पर NCTE ने सभी राज्यों को सख्त आदेश दे डाले हैं। जी हाँ, और सुप्रीम कोर्ट फैसले के आधार पर यह आदेश दिया है, जिससे अब बीएड डिग्री धारकों के लिए खतरा बढ़ चुका है। क्या है पूरा मामला, कौन सा आदेश आया है, जानने के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहें। अभी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि bed vs btc मामले पर हर एक लेटेस्ट अपडेट आप पा सकें। हम आपको वो लेटर दिखाएं उससे पहले आज के समाचार पत्रों में आई इस खबर को आप देख लीजिए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला माने, NCTE ने कहा। राष्ट्रीय शिक्षा शिक्षा परिषद यानी NCTE ने सभी राज्यों को पत्र लिखकर प्राथमिक विद्यालय के लिए जारी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानने को कह दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि बीएड किए हुए अभ्यर्थी लेवल 1 यानी कि वर्ग 1 टू 5 शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में हिस्सा लेने योग्य नहीं है। NCTE ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कहा गया है कि लेवल 1 वर्ग 1 टू 5 में सिर्फ बीटीसी यानी कि बेसिक ट्रेनिंग सर्टिफिकेट धारक या डीएलएड किए हुए अभ्यर्थी ही शिक्षक बनने के पात्र हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को सभी राज्यों व शिक्षा विभाग को मानना होगा, ऐसा NCTE ने कहा। तो जब ये पत्र दिखाया गया तो बहुत सारे लोगों को विश्वास नहीं हुआ कि ये फेक न्यूज़ है। देखिए दोबारा से इस पत्र को आप देखिए, ये पत्र जारी हुआ था 4/9/2023 को। कैसे जारी हुआ था ये किसी को नहीं पता, लेकिन जब बीएसटीसी टीम की तरफ से एक आरटीआई फाइल की गई तब कल देर शाम इसका खुलासा हुआ। जारी हो गया था 4 सितंबर को, लेकिन किसी को भी इस बात की भनक नहीं थी, केवल राज्यों को ये चीज़ें पता थी, ठीक है। लेकिन आरटीआई के माध्यम से ये लेटर प्राप्त हुआ, जहां से इस जानकारी निकल कर आई है कि NCTE ने माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को, जो कि पचास अड़सठ ऑब्लिक दो हज़ार तेईस देवेश शर्मा वाली अपील थी, उसे स्वीकार कर लिया है, उस ऑर्डर को मान लिया है। और इसी के कारण ये देखिए यहाँ पर जितने भी, अ, यहाँ पर ये देखिए, ये जितने भी, अ, आल सेक्रेटरीज हैं, कमिश्नर्स हैं, एजुकेशन ऑफ स्टेट गवर्नमेंट हैं, सबको ये पत्र भेज दिया था, ठीक है। और कह दिया था कि this issue with the approval of the competent authority, ठीक, यानी कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानते हुए इसे अप्रूव कर दिया गया है। साथ में इस लिंक को भी यहाँ पर शेयर किया गया था कि क्या अप्रूव किया गया, आप खोलकर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, जहां से बीएड को प्राथमिक से बाहर किया गया है। तो यही एक दिशा निर्देश है। इसके लिए कोई नया गजट तो आना नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसा आदेश नहीं दिया है कि बीएड को इस तरह से शामिल करिए, आप इस तरह से कुछ फेरबदल करिए, तो इसलिए कोई उसके लिए गजट नहीं आएगा। उन्होंने क्या किया है, अपने 2018 वाले गजट को डिलीट किया है और उसके जगह पर सुप्रीम कोर्ट का आदेश अपलोड किया है और ये नोटिस जो है सभी राज्यों को भेज दी है कि हम उस गजट को रद्द कर रहे हैं और हम माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मान रहे हैं, और इसलिए हम कोई भी अब रिव्यू याचिका नहीं दाखिल करेंगे, कोई भी अध्यादेश लाने की मांग हम केंद्र सरकार से नहीं करेंगे। ये सब कुछ उन्होंने स्पष्ट कर दिया इस लेटर के साथ। तो अब आपको विश्वास हो गया होगा कि वाकई में NCTE का फैसला आ चुका है। ऑफिशियली अब यही है कि बीएड प्राथमिक शिक्षक भर्ती से पूरी तरह से बाहर हो चुका है। अब इसका असर जो है वो आपका kvs PRT, ठीक है, kvs PRT result पर इसका असर बहुत पड़ेगा आपको, ठीक है। और इसके अलावा बिहार शिक्षक भर्ती में जो लोग उम्मीद कर रहे थे कि नहीं अभी भी चांसेस, अभी भी चांसेस है, वो समझ लीजिए उनकी भी स्थिति है पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। मध्य प्रदेश में भी समझ लीजिए लफड़ा है, और यहाँ पर आपका क्या कहते हैं छत्तीसगढ़ में भी समस्या आपको उत्पन्न होगी, क्योंकि अब ये NCTE का निर्देश आ गया है। तो डीएलएड के जो भी अधिवक्ता जैसे मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में सुनवाई हो रही तो वो वहाँ पर इस चीज़ को पेश करेंगे, जिससे चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होंगी, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें अब यहाँ से लगभग बीएड डिग्री धारक पूरी तरह से बाहर होंगे। और रही बात उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, तो उसमें भी समस्याएं हैं, क्योंकि इसी पत्र के बावजूद, ठीक है, ये पत्र सरकार ने पढ़ा था, इसी का कारण था कि अभी जो लेटर आया है उसमें ब्रिज कोर्स करने कराने के लिए साफ तौर पर इनकार किया गया है। कहा गया है कि जब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने NCTE का गजट रद्द किया है तो उस गजट को आ, उस गजट में ही ये था कि ब्रिज कोर्स कराया जाए, तो अब हम कैसे ब्रिज कोर्स कराएं, इसलिए अब हम ब्रिज कोर्स नहीं करा पाएंगे, इस पत्र में स्पष्ट किया। तो कहीं ना कहीं ये लेटर पूरी तरह से बीएड के लिए खतरा बन चुका है, पूरी तरह से हावी हो चुका है, जिसके परिणाम जो हैं वो एक एक करके आपको जल्द देखने को मिलेंगे। जो भी अपडेट्स आती रहेंगे हम लगातार आपको देते रहेंगे, उसके लिए आप चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कर लें।